नाम मन्जुनाद श्रनमुगम गुनाह मिलावट खोरी पर रोक सजा मौत तारीख 19 नवंबर 2005 मन्जुनाद श्रनमुगम भारत के किसी आम युवा जैसे ही थे चोश से लबरेज, 27 साल का युवा जो पेट्रोल पंप्स पर छापे मारता था मिलावट खोरों की जम कर खबर लेता था मन्जुनाद अपनी जूटी बजा रहे थे पूरी इमानदारी के साथ आयायम की डिगरी लेने के बाद उनके सामने कैरियर बनाने के तमाम मौके थे लेकिन उन्होंने एक सरकारी तेल कंपनी में फील्ड अधिकारी की नौकरी शुरू की मन्जुनाद की जिम्मेदारी थी यूपी के पेट्रोल पंप्स पर बिकने वाले तेल की गुणवत्ता बनाए रखना उनके सामने दो रास्ते थे पहला आसान था और मलाईदार था वो सिस्टम का हिस्सा बनकर तेल के खेल में शामिल हो सकते थे दूसरा रास्ता जरा टेड़ा था खतरनाक था तोकि ये सिस्टम का हिस्सा बनने की जगा सिस्टम की सफाई की बात करता था मंजुनाथ ने दूसरा रास्ता चुना इसलिए नहीं कि वो हीरो बनना चाहते थे बलकि इसलिए कि उन्हें इमानदारी का रास्ता संतोष देता उन्होंने लखीमपुर खीरी के पेट्रॉल पंप्स में मिलावट के मामले पकड़े और एक्शन लिया 19 नवंबर 2005 को मंजुनाथ पेट्रॉल पंप का अचानक निरिक्षन करने पहुँच गए तेल में मिलावट हो रही थी चोरी खुलती देख बेइमानों ने मंजुनाथ को गोलियों से चलनी कर दिया एक इमानदार अधिकारी की हत्या ने खलबली मचा दी प्रशासन कारवाई को मजबूर हुआ लंबी सुनवाई के बाद सेशन कोर्ट ने आश लोगों को सजा सुनाई सिस्टम खुद को चुनोती देने वालों को बरताश्त नहीं करता लेकिन मंजुनाथ स्रणमुगम जैसे लोग समय समय पर ये जताते रहते हैं कि अगर सिस्टम को खराब करने वालों की फौज लंबी है तो ऐसे लोग भी हैं जो इसकी सफाई के लिए जान पर भी खेल सकते हैं